So hello guys, welcome back to the new video session. सभी को नमस्कार। जो बच्चे sscgd की तैयारी कर रहे हैं उनको सभी को शुभकामनाएं। फाइनली वैकेंसी आ चुकी है, बेस्ट ऑफ लक, तैयारी में लग जाइए। और दोस्तों इस वीडियो सेशन में मैं आपको ऐसी जानकारी देने वाला हूं जो sscgd में जाने वाले हर बच्चे को होना जरूरी है, फिर चाहे वो लड़का हो या फिर लड़की हो। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो सेशन होने वाला है। जो भी मैं आपको बातें बताऊंगा ये सब आपको ध्यान में रखना है अगर आप sscgd में भर्ती होना चाहते हो तब। तो चलिए शुरू करता हूं। देखिए, नोटिस आपका जारी हो चुका है। कांस्टेबल जो है जनरल ड्यूटी उसकी पोस्ट रहने वाली है। आर्म्ड पुलिस फोर्स से जो होती है C A P F, N I A, S S F या rifleman G D in Assam rifle, तो इन सभी पोस्टों पर आपकी ये भर्ती होने वाली है। ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म 17/7/2021 से लेकर 31/8/2021 तक भरे जा रहे हैं। तो आपने अभी आवेदन नहीं किया तो आवेदन कर सकते हो। आप घर बैठे भी आवेदन कर सकते हो मोबाइल की सहायता से। आप बाहर ई मित्र या फिर किसी साइबर कैफे में जाकर भी आवेदन कर सकते हो। इसके बारे में मैं एक वीडियो लेकर आऊँगा, उसमें मैं आपको डिटेल से बताऊंगा कि किस तरह से आपको फॉर्म भरना है, किस तरह से आपको डिपार्टमेंट लेना है, ठीक है, चॉइस कैसे डालनी है, क्योंकि डिपार्टमेंट की चॉइस भी बहुत ज़्यादा मैटर करती है। इसमें जितने भी डिपार्टमेंट है, एसएसबी है, एनआईए है, एसएसएफ है, असम राइफल है, सीआरपीएफ है, इन सभी की जो चॉइस है वो आपको कैसे डालनी है ताकि जब आप एग्जाम करे करके आगे चलो, जब फाइनल आपका सिलेक्शन हो तो आपको अच्छी पोस्ट मिल जाए, यानी अच्छा डिपार्टमेंट आपको मिल जाए। तो इसके बारे में आपको नेक्स्ट वीडियो सेशन में आपको बताऊंगा। अभी फिलहाल जो बहुत इंपॉर्टेंट बातें हैं वो बता रहा हूं, ठीक है, तो उनको ध्यान से सुन लो। इसके बाद में देखिए दोस्तों, यहां पर वैकेंसी की डिटेल में दो चीजें समझ में नहीं आ रही है, एक तो सीआरपीएफ और एक एनआईए। ये दोनों कॉलम खाली है, यानी देख सकते हैं आप 0 0 0 दिया हुआ है। क्या सर यहां भर्ती नहीं होगी? तो इस बात को लेकर अभी संशय बना हुआ, डाउट बना हुआ है। मेरा ये मानना है कि आगे चलकर यानी कुछ दिन बाद में एक नया नोटिस जारी होगा एसएससी के द्वारा और उसमें एसएससी पदों की संख्या में क्या करेगी, वृद्धि करेगी। यानी 25,271 पोस्ट वर्तमान में है और फिर सीआरपीएफ के पदों को इसमें शामिल किया जाएगा, एनआईए के पदों को शामिल किया जाएगा, तो डेफिनेटली आपकी वैकेंसी इंक्रीज हो जाएगी। इंक्रीज होकर कितनी हो सकती है सर? तो लगभग मेरा मानना है 35,000 पोस्ट इसमें हो सकती है आगे चलकर। फिलहाल 25,271 ही है। वैसे सीआरपीएफ में पोस्ट खाली दिखाना ये किसी के समझ में नहीं आ रहा है कि एसएससी ने ऐसा क्यों किया है, क्योंकि सीआरपीएफ में वैकेंसी अच्छी भली होती है। जिस तरह से देखो बीएसएफ में अच्छी भली वैकेंसी है 7,545 है, सीआईएसएफ के अंदर भी 8,464 है। इसी तरह सीआरपीएफ में भी वैकेंसी अच्छी भली होती है। तो इसमें बिल्कुल भी जीरो कर रखा है। इसका मतलब ये है कि डेफिनेटली ये भर्ती जो है इसमें वैकेंसी या पदों की संख्या बढ़ाई जाएगी। पे लेवल भी आप देख लो, यहाँ पर इक्कीस हज़ार सात सौ से उनहत्तर हज़ार सौ रुपये है, जो कि एज इट इज़ है, कोई इसमें चेंज नहीं है। आप जब स्टार्ट में लगोगे तो इक्कीस हज़ार सात सौ आपका बेसिक पे रहेगा, फिर इंक्रीमेंट लगेंगे और बाद में आपकी सैलरी है वो sixty nine thousand one hundred तक चली जाएगी। तो वैकेंसी को लेकर बहुत सारे बच्चे पूछ रहे हैं कि सर वैकेंसी बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी, तो संभावना पूरी है बढ़ने की, ठीक है। इसके बाद में आगे इंपॉर्टेंट क्या है, एज को लेकर कुछ छूट मिली है तो बिल्कुल भी छूट नहीं मिली है। 18 से 23 वर्ष एज रखी गई है, यहाँ पर आप देख सकते हैं 18 से 23 वर्ष है। एक आठ दो हज़ार इक्कीस को ये जो एज है ये आपकी कंप्लीट होना जरूरी है। अगर आप एक आठ इक्कीस को 18 से 23 के बीच में है, 18 से कम नहीं है, 23 से ऊपर नहीं है, तो आप आवेदन कर पाएंगे। वैसे अच्छे तरीके से चेक करने के लिए आप ये डीओबी चेक कर लेना। आपकी डीओबी दो आठ उन्नीस सौ अट्ठानवे से पहले की नहीं होनी चाहिए और एक आठ दो हज़ार तीन से बाद की नहीं होनी चाहिए। ये दोनों तारीख इसके अंदर मेंशन है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप एक आठ तीन को जन्मे हैं तो आप आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद में यहाँ छूट आपको मिल जाती है अपनी कैटेगरी के अकॉर्डिंग। इसके बारे में ज़्यादा बात करने की आवश्यकता नहीं है, आप सब जानते हो कि एस सी एस टी को पाँच साल, ओबीसी को तीन साल, एक्स सर्विसमैन को तीन साल की छूट दी जाती है। आगे देखो इंपॉर्टेंट क्या है आप लोगों के लिए, एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। भाई जो बच्चे दसवीं जिन बच्चों ने कर ली है, जिनकी दसवीं कंप्लीट हो गई है एक आठ दो हज़ार इक्कीस तक, वो लोग आसानी से आवेदन कर पाएंगे, उनके कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन एक आठ दो हज़ार इक्कीस तक दसवीं पास होना जरूरी है। दसवीं पास के साथ में अठारह साल की उम्र भी होना जरूरी है। सर दसवीं पास हमने ओपन बोर्ड से की है तो ओपन वाले भी भर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। सर हमने एन आई ओ एस से की है, एन आई ओ एस से की है तो भी आप भर सकते हो, हमने किसी बोर्ड से की है तो भी आप भर सकते हो। दसवीं पास का सर्टिफिकेट आपके पास में होना जरूरी है। तो इसको लेकर अब बाकी सवाल मत करना कि sir N I O S open board वाले भर सकते हैं क्या, तो बिल्कुल वो भर सकते हैं, कोई इश्यू वाली बात नहीं है। इसके बाद में दोस्तों एनसीसी को लेकर बहुत सारे बच्चों ने पूछा है कि इस बार एनसीसी का वेटेज क्या रहेगा, एनसीसी वालों को कितने marks मिलेंगे। तो यहाँ पर देखिए इंसेंटिव आपको दे रखा है, एनसीसी की सी सर्टिफिकेट वालों को पाँच प्रतिशत अंक मिल जाएंगे, जो मिनिमम अंक है ना, मैक्सिमम जो पासिंग marks है उनके। इसके बाद में बी सर्टिफिकेट वालों को तीन परसेंट और सी सर्टिफिकेट ए सर्टिफिकेट वालों को दो परसेंट मिलेंगे। अब सर परसेंट का जो है वो हमें समझ में नहीं आता, आप सीधे marks बता दीजिए। सीधे marks की मैं बात करूं तो यहां पर आप देख लो कि एनसीसी सी वालों को पांच अंक मिलेंगे, बी वालों को तीन अंक मिलेंगे और ए वालों को दो अंक यहां पर दिए जाएंगे। पासिंग marks की मैं बात करूं कि कम से कम पासिंग marks क्या है, तो E W S, E S M और you are यानी जनरल के लिए पैंतीस प्रतिशत है, S C S T O B C के लिए तैंतीस प्रतिशत कम से कम पासिंग marks रखे गए। अगर आप ये अंक लेकर आओगे तभी आपको एनसीसी के marks दिए जाएंगे, अदरवाइज नहीं दिए जाएंगे। ठीक है, ये भी क्लियरली इसके अंदर मेंशन है, तो एनसीसी वाले इस बात का जरूर ध्यान रखना। इसके बाद में है कि आपका सिलेक्शन कैसे होगा। तो पहला स्टेप आप सबको पता होना चाहिए कि कंप्यूटर बेस्ड आपका एग्जाम होने वाला है। कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन सबसे पहला स्टेप है। सौ क्वेश्चन इस एग्जाम में आपसे पूछे जाएंगे। चार सब्जेक्ट इसमें रहेंगे। पहला सब्जेक्ट है जनरल इंटेलिजेंसी एंड रीजनिंग, इसमें 25 क्वेश्चन 25 marks. फिर जनरल नॉलेज 25 क्वेश्चन 25 marks, एलिमेंट्री मैथमेटिक्स 25 question 25 marks, English Hindi, इन दोनों में से एक आपको लेना है, ठीक है, इन दोनों में से आपको एक लेना है, ये भी 25 नंबर और 25 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। अब दोस्तों बेस्ट बुक कौन सी रहेगी इसके बारे में मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि कौन सी बुक आपको पढ़नी है ताकि आपका सिलेक्शन हो जाए। वैसे मैंने आपको ये तो समझा दिया है कि इस बार कितने अंकों पर सिलेक्शन होगा, यानी कम से कम कितने आपको marks लेकर आने हैं ताकि आपका सिलेक्शन हो जाए sscgd 2021 की भर्ती में। अगर ये बात आपको समझनी है तो आई बटन में मैंने वीडियो का लिंक दिया है, उस लिंक पर जाना और वो वीडियो देख लेना। उसमें मैंने आपको कैटेगरी के अकॉर्डिंग बता रखे हैं कि भाई इस बार आपको कम से कम कितने नंबर लाने हैं ताकि आपका सिलेक्शन हो जाए। तो समझ लेना, बहुत सारी जानकारी आपको मिलेगी। यहाँ पर यह लिंक आपको दिखाई देगा, इस वीडियो के बाद में भी आप देख लेना, तो उसमें चीज़ें बहुत सारी क्लियर होने वाली है। अगर आप अभी से इंडिया जीके की या जनरल नॉलेज की तैयारी करना चाहते हैं तो रोज़ रात 10 बजे मेरी क्लास होती है, रात को 10 बजे मेरी लाइव क्लास होती है, वो लाइव क्लास आप देख सकते हैं। और 10 बजे वाली लाइव क्लास में मैं आपके लिए लेकर आता हूं एसएससी के द्वारा पूछे गए सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर आप वो क्लास देख लेते हैं तो आपको उस क्लास में ये समझ आ जाएगा कि किस तरह के सवाल एसएससी पूछता है जीके के और किस तरह से तैयारी करनी होती है। तो 10 बजे वाली क्लास अभी से आप देखना शुरू कर दो ताकि जीके वाला सेशन आपका एग्जाम तक बहुत ही स्ट्रांग हो जाए, 25 में से 25 आप अंक लेकर आ सको। तो 10 बजे वाली क्लास आप ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने के लिए क्या करना है, आपको चैनल को सब्सक्राइब करना है पहले तो, उसके बाद में बेल आइकन को प्रेस करना है। बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक करोगे ना, तब आपके पास में मेरे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आएगी। आगे एसएससी के द्वारा जो भी अपडेट दी जाएगी वो भी मिलती रहेगी। और एक Telegram Channel है जिसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, जो मैंने एसएससी वालों के लिए स्पेशली बनाया हुआ है, तो वो भी आप ज्वाइन कर लेना। वो फ्री ऑफ कॉस्ट है, वहां पर भी आपको चीज़ें मिलती रहेगी, ठीक है। इसके बाद में आगे बढ़ते हैं दोस्तों, इसमें नेगेटिव मार्किंग का रोल रहेगा, 0.25 की नेगेटिव मार्किंग इसके अंदर रहने वाली है। मतलब अगर आप एग्जाम में एक सवाल गलत करते हो तो सही सवाल में से 0.25 अंक काट लिए जाएंगे। तो नेगेटिव मार्किंग का इस बार रोल रहेगा, तो आपको थोड़ी मेहनत अच्छी भी करनी है। नेगेटिव मार्किंग से बहुत सारे बच्चों के बहुत बड़ा नुकसान होता है। जो नए बच्चे होते हैं वो नेगेटिव मार्किंग की वैल्यू को नहीं समझते हैं कि नेगेटिव मार्किंग से कितना नुकसान होता है। तो ये भी मैं आपको एक वीडियो सेशन में बताऊंगा कि किस तरह से आपको एग्जाम अटेंड करना है और किस तरह से आपको नेगेटिव मार्किंग से बचना है। इसके बाद में आगे बढ़ते हैं दोस्तों, इसमें आपका इसके सेकंड स्टेज में होगा पीईटी यानी फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट। इसमें दौड़ करना है, आप सबको पता है 5 किलोमीटर पुरुषों के लिए और 1600 मीटर महिलाओं के लिए है, 8.5 मिनट का समय, और पुरुषों को 24 मिनट का समय दिया जाएगा। और जो लद्दाख रीजन वाले हैं उनको यहाँ पर छूट मिल जाती है।
इसके बाद में नेक्स्ट आपका आएगा फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट, जिसमें मेजरमेंट लिया जाएगा, माप लिया जाएगा। हाइट 170 सेंटीमीटर पुरुषों के लिए, महिलाओं के लिए एक सौ सत्तावन सेंटीमीटर रखी गई है, तो इतनी हाइट होना जरूरी है। जो कहते हैं कि सर थोड़ी सी कम है, तो कम वाला मुश्किल सौदा है, नहीं चलता है। 170 कम से कम, 157 महिलाओं के लिए कम से कम होना जरूरी है, नहीं तो आगे जाने के बाद में यहाँ पर बच्चे बहुत सारे निकल भी जाते हैं जिनकी पूरी पूरी हाइट होती है, उनके समस्या भी होती है, तो इस बात का भी ध्यान रखना। इसके बाद में यहाँ पर चेस्ट को बताया हुआ है कि चेस्ट कितना होना चाहिए। चेस्ट खाली पुरुषों का लिया जाएगा 80 सेंटीमीटर कम से कम। इसके बाद 5 सेंटीमीटर की फुल आउट होना जरूरी है, ठीक है। और कुछ जातियों को यहाँ पर छूट भी मिल जाती है। इसके बाद में आगे दोस्तों वेट की बात करें तो वेट इंपॉर्टेंट है। जो लोग हट्टे कट्टे मोटे ताजे हैं ना, वो अभी से इस बात का ध्यान रखें कि आपकी हाइट एज के अकॉर्डिंग वजन होना जरूरी है। हाइट और एज आपकी जितनी है उसके अकॉर्डिंग ही आपका उतना ही वेट होना चाहिए। इस बात को मैं आगे के वीडियो सेशन में समझाऊंगा डिटेल से कि किस तरह से आपको हाइट, एज और वजन को मेंटेन करना है और क्या sscgd की भर्ती में रिक्वायरमेंट रहती है हाइट की, एज की और साथ में वेट की, क्या इनका रोल है, ये भी मैं आपको आगे एक वीडियो सेशन में समझा दूंगा। इसके बाद में देखिए मेडिकल एग्जामिनेशन होता है, तो मेडिकल एग्जामिनेशन वैसे तो नॉर्मल है, कोई दिक्कत ही नहीं है, लेकिन फ्लैट फुट और नोकनी की जिनके प्रॉब्लम है वो ध्यान देना, वो सेलेक्ट नहीं हो पाएंगे। फ्लैट फुट और नोकनी की प्रॉब्लम का विशेष ध्यान रखना। बाकी आई साइट में आपका कलर विजन का टेस्ट होगा, कलर ब्लाइंड नहीं होना चाहिए, आपको कलरों की पहचान होनी चाहिए। चश्मा लगा है और आपकी आई साइट प्रॉपर है और कलर विजन की दिक्कत नहीं है तो चश्मे वालों के लिए भी आई थिंक कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं होती है। एक मैंने बच्चे को पूछा था जिनका जिसका सिलेक्शन हुआ था अभी लास्ट रिक्रूटमेंट में, तो उसने बताया था कि बड़ा इश्यू नहीं है, अगर आई साइट प्रॉपर है तो काम चल जाएगा। इसके बाद में बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि सर हमें हमारे जो ऑपरेशन हुआ है, अपेंडिक्स वगैरह का ऑपरेशन हुआ है, तो क्या हम सेलेक्ट हो सकते हैं? तो जिनके ऑपरेशन हुआ है और रिकवरी आप लोगों ने अच्छे से कर ली है, यानी ऑपरेशन आपका सक्सेसफुल है, किसी तरह की आपकी दिक्कत नहीं है, फिजिकल आप अच्छे से कर पा रहे हैं, तो आप जा सकते हैं। ऑपरेशन वालों को भी यहाँ पर रोका नहीं जाता है, ठीक है। इसके बाद में बात करते हैं दोस्तों इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स कौन से हैं। तो दोस्तों डॉक्यूमेंट सबसे इंपॉर्टेंट है, आपके सभी डॉक्यूमेंट 10वीं की मार्कशीट के अकॉर्डिंग होना जरूरी है। जो 10th क्लास का आपका मार्कशीट है, जो सर्टिफिकेट है, उसके अकॉर्डिंग आपके सारे डॉक्यूमेंट होना जरूरी है, पहली बात तो ये। उसके बाद में एक आपका फोटो आइडेंटिटी प्रूफ होना चाहिए। फोटो आइडेंटिटी प्रूफ में आधार कार्ड भी चल जाता है, वोटर आईडी भी चल जाता है, ड्राइविंग लाइसेंस चल जाता है, पैन कार्ड चल जाता है। तो इनमें से जो भी आपके पास में डॉक्यूमेंट है उसमें जो नाम है वो 10वीं के अकॉर्डिंग होना जरूरी है और डेट ऑफ बर्थ ऊपर लिखी हुई होनी जरूरी है। जैसे आधार कार्ड में बहुत सारे बच्चों के खाली ईयर लिखा हुआ होता है, जैसे 1990 ईयर लिखा हुआ है, तो खाली ईयर नहीं चलेगा, डेट, मंथ और ईयर, ये तीनों चीज़ें जिस आइडेंटिटी कार्ड के ऊपर है, जिस आइडेंटिटी प्रूफ के ऊपर है, वही आपका मान्य होगा। तो इस बात का जरूर आप ध्यान रखना। बहुत सारे बच्चों के आधार कार्ड में पूरी डीओबी नहीं है तो वो पूरी डीओबी उसमें करवा लेना, करेक्शन बाद में आगे जरूरत पड़ेगी उसकी। मोड ऑफ सिलेक्शन मैंने आपको बता ही दिया है। कम से कम marks है वो जनरल ईडब्ल्यूएस ईएसएम के लिए पैंतीस प्रतिशत है, S C S T O B C के लिए तैंतीस प्रतिशत है। ये marks होना जरूरी है, तभी आपको एस, जो एनसीसी है उसका बेनिफिट मिलेगा, अदरवाइज आपको एनसीसी का बेनिफिट भी नहीं दिया जाएगा। चलिए अब दोस्तों आगे sscgd को लेकर जो भी अपडेट होगी वो आपको इस चैनल पर मिल जाएगी, आपको कहीं भटकना नहीं पड़ेगा। इसलिए चैनल को आप सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें। एक Telegram Channel है हमारा, वो ज्वाइन कर लें। और रोज रात जो दस बजे हमारी जीके की क्लास होती है उसको आज से ही आप ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। रोज रात दस बजे क्लास होती है, आज से ही ज्वाइन कर लीजिए ताकि आप पीछे ना रहो और आपको इंडिया जीके अच्छे से समझ में आता रहे और आसानी से आप जनरल नॉलेज के क्वेश्चन एग्जाम में सॉल्व कर पाओ। बाकी आपको अपडेट्स मैं देता रहूंगा, तो चैनल के साथ में जुड़े रहिए। sscgd वालों के लिए प्यार मेरा हमेशा बना रहेगा। Thanks for watching, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद।